Hello viewers, welcome to Finstreet. आज हम आपसे बात करेंगे cryptocurrency मार्केट के बारे में और कैसे पिछले हफ्ते में तो मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल थी, हमें बिटकॉइन और ऑल्ट कॉइन्स में काफ़ी अप्स एंड डाउन्स देखने को मिले, लेकिन परसों की जो बी वर्ड कॉन्फ्रेंस थी उसके बाद हमें थोड़ी पॉजिटिविटी दिखी है मार्केट में कि कैसे बिटकॉइन का प्राइस जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। कल हमने आपको बताया कैसे थर्टी थर्टी वन थाउजेंड से ऊपर चला गया था प्राइस और आज thirty two four hundred dollars के आसपास कहीं वो ट्रेड कर रहा है। ऑल्ट कॉइन्स भी अब थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रहे हैं अपनी मार्केट में और आने वाला टाइम शायद पॉजिटिव ही रहेगा। तो अगर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है cryptocurrency मार्केट में तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही important news cryptocurrency market से रिलेटेड। यहाँ बैंक ऑफ रशिया ने अपने स्टॉक एक्सचेंजेस को कह दिया है कि वो कोई भी फर्म को लिस्ट ना करे जो cryptocurrency से रिलेटेड होंगी। लेकिन जहां बैंक ऑफ रशिया ने यह अनाउंसमेंट की, वहां बाकी कंट्रीज के बैंक्स और बाकी कंट्रीज जो हैं वो काफ़ी पॉजिटिव दिखी cryptocurrency की एक्सेप्टेंस को लेकर। साउथ कोरिया ने रिसेंटली एक ब्लॉकचेन सब्सिडरी को हायर किया है एज ए टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर, ताकि उनके डिजिटल वॉन को जो है वो पायलट टेस्ट किया जा सके साउथ कोरिया कंट्री में। ऐसे ही बैंक ऑफ कनाडा ने भी एक नई स्टडी पब्लिश की है जहां पे वो कनेडियन सेंट्रल बैंक के डिजिटल करेंसीज को लाने की बात कर रहे हैं कि कैसे अगर कनाडा के सेंट्रल बैंक ने डिजिटल करेंसीज ले आया तो वो काफ़ी इनोवेटिव चीज़ होगी और कैसे कि डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स को एकदम फीसलेस ट्रांजैक्शंस से बना सकते हैं। और कैसे यूनाइटेड स्टेट्स के भी फेडरल रिजर्व के चेयरमैन ने बताया कि कैसे अगर C B D C यानी कि सेंट्रल बैंक के डिजिटल करेंसी ऑफिशियल आती है तो वो नई आ रही cryptocurrencies को एलिमिनेट कर पाएंगे जो इतनी स्टेबल नहीं है और काफ़ी वॉलेटाइल हैं। पिछले साल से इंडिया में भी काफ़ी डिस्कशंस चल रही हैं सेंट्रल बैंक के डिजिटल करेंसी C B D C को लेकर, और कभी हमें पता चलता है कि इस पर डिस्कशंस चल रही हैं, कभी ये आने वाली है, इस पर रेगुलेशंस होंगी। लेकिन अभी हाल ही में हुए एक इवेंट में टी रविशंकर जो कि डेप्यूटी गवर्नर हैं हमारे R B I के, उन्होंने अपनी स्पीच में बताया कि वो कंसिडर कर रहे हैं सेंट्रल बैंक की डिजिटल करेंसीज को फाइनली ऑफिशियल करने का। उससे पहले उन्हें काफ़ी डिस्कशंस और डेलिबरेशंस तो करनी होंगी, लेकिन अभी वो जो C B D Cs launch करने जा रहे हैं उन्होंने कहा कि वो काफ़ी सिक्योर और स्टेबल रहेगी डिजिटल मनी मार्केट के लिए, और जो C B D Cs लेकर आ, आना चाहते हैं वो उसकी नीड भी काफ़ी है अभी मार्केट में, क्योंकि वो पेमेंट सिस्टम्स को ही फैसिलिटेट करेगी, आगे की पेमेंट सिस्टम्स को और फास्टन अप किया जा सके, उसे और रिलायबल और फास्ट बनाया जा सके।
और करंट जो वॉलेटाइल मार्केट है cryptocurrency और डिजिटल करेंसीज की, उसे थोड़ा स्टेबल बनाने के लिए एक सेंट्रल बैंक की डिजिटल करेंसी भी लाई जानी चाहिए। अगर ये सेटअप करेंगे या करना चाह रहे हैं तो एकदम केयरफुल कैलिब्रेशन अप्रोच लेंगे, ये इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है एकदम केयरफुली होगी। और इसमें ये सिर्फ आरबीआई अपने इंटरनल मेंबर्स से नहीं डिस्कस करके सीबीडीसी लॉन्च करेगी, इसमें सब स्टेक होल्डर्स जितने भी इंटरेस्टेड पार्टीज है, बड़े बड़े नाम है, इन सब की राय के साथ ही जो सीबीडीसी है वो लॉन्च की जाएगी। और जितने भी टेक्निकल चैलेंजेस है, जितनी भी टेक्नोलॉजिकल चैलेंजेस है, उसे दिमाग में रखा जाएगा इनको लॉन्च करने से पहले, क्योंकि इन डेप्यूटी गवर्नर का कहना है कि सीबीडीसी जो कि सेंट्रल बैंक की डिजिटल करेंसी होगी ऑफिशियल, उसका टाइम अब आ चुका है। तो ये इंडिया की क्रिप्टो मार्केट, इंडिया की डिजिटल करेंसी मार्केट के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। अगर ऑफिशियली आरबीआई अपनी डिजिटल करेंसी को लॉन्च कर देता है तो पूरी मार्केट रेगुलेट हो सकती है, ट्रेड जितने वॉलेटाइल नहीं रहेंगे, हम सबकी इन्वेस्टमेंट्स और सिक्योर हो जाएगी, इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट भी प्रोटेक्ट होगा। तो आपको क्या लगता है कि ये सीबीडीसी कब आ सकते हैं और आप क्या चाहते हैं आरबीआई से? प्लीज हमें अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि क्या एक्सपेक्टेशंस है आपकी आरबीआई की इस सीबीडीसी से। अब आगे चलते हैं कि जहां आरबीआई अपनी सीबीडीसीज लाना चाहती है, वहीं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है वो क्रिप्टो करेंसीज पे टैक्सेस पे टैक्सेस पे टैक्सेस लगाए जा रहा है। लेकिन उन्होंने डायरेक्टली तो कोई टैक्स नहीं बढ़ाया, पर इन्होंने कल ही cryptocurrency एक्सचेंजेस को बोला कि वो अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे सभी ट्रेड्स की भी और सभी इन्वेस्टमेंट्स की भी, ताकि इंक्वायरी बिठाई जा सके उनकी लेजर एंट्रीज पे कि किस प्राइस पे, किस टाइम पे कितने अमाउंट के ट्रेड्स और इन्वेस्टमेंट्स की गई थी cryptocurrency एक्सचेंजेस पे और उन्होंने कितने डिजिटल कॉइन्स अपने एक्सचेंजेस से सेल किए हैं, ताकि उनके बुल रन में हुए प्रॉफिट्स पे टैक्स लगाया जा सके एकदम प्रॉपरली। ई टी जो कि इकोनॉमिक टाइम्स है, उसके एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग I T department ने ये नोटिस तीन स्पेसिफिक एक्सचेंजेस को भेजा है। अब हम आपको बताते हैं कि क्रिप्टो करेंसीज की प्रेजेंट टैक्स इम्प्लीकेशन क्या है। करंटली जो टैक्स है वो सेल ऑफ क्रिप्टो करेंसीज पे है, वो भी थर्टी परसेंट का, क्योंकि जो डिजिटल एसेट्स है वो कहीं भी एज सिक्योरिटीज डिफाइंड नहीं है under the security contract and regulation act, इसलिए because ये अदर्स में आता है तो इस पे थर्टी परसेंट टैक्स लगता है on the sale of cryptocurrencies. और अब हम आते हैं आज की सबसे इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग न्यूज पे कि कैसे एक दिन पहले हुए बी वर्ड कॉन्फ्रेंस में, जहां पे एलॉन मस्क, जैक डॉर्सी और आर्क इन्वेस्टमेंट्स की कैथी वुड्स ने भी पार्टिसिपेट किया था, उन्होंने अपने डिस्कशंस में क्या बताया। कल हमने आपको एलॉन मस्क का तो बता ही दिया था कि उनकी बिटकॉइन पे और ग्रीनर एनर्जी पे क्या राय रही, लेकिन हम आपको बताते हैं कि कैसे कैथी वुड्स ने ये प्रेडिक्ट किया है कि आने वाले टाइम में क्रिप्टो मार्केट में इन्फ्लेशन तो शायद ना मिले, लेकिन डिफ्लेशन देखने को जरूर मिल सकती है। उसके बाद जैक डॉर्सी जो है उन्होंने अपना बिटकॉइन में बिलीफ और स्ट्रॉन्ग कर दिया, क्योंकि वो बिटकॉइन का हार्डवेयर वॉलेट भी ला रहे हैं और एक नया प्लेटफॉर्म भी ला रहे हैं बिटकॉइन की सर्विसेज के लिए। तो उन्होंने कहा कि बिटकॉइन जो है वो इंटरनेट का नया नेटिव मनी बन सकता है आने वाले टाइम में। और ऐसे ही एलॉन मस्क ने जहां बिटकॉइन की ग्रीन एनर्जी की बात की, वहीं उन्होंने बताया कि जितने भी बिटकॉइंस जो थे, जो टेस्ला के पास थे, जो स्पेस एक्स के पास थे, वो अभी भी उन्हीं के पास है, उन्होंने कोई सेलिंग नहीं की है। तो जितने भी उन्होंने बिटकॉइंस खरीदे थे, उनको मिले थे एज अ पेमेंट्स, वो अभी भी उन्हीं के पास ही रखे हुए हैं। अब हम आते हैं अपनी अगली न्यूज़ पे जो है Easyfi के बारे में, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्टेस्ट है जो Easyfi लेके आया है। हैशटैग Easyfi on Nasdaq आप ट्विटर पे सर्च कर सकते हैं, आपको इस कॉम्पिटिशन की डिटेल्स मिलेंगी। ये कॉन्टेस्ट जो है वो तीन दिन के लिए चलेगा, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई तक। ये Easyfi इसलिए कर रहा है कॉन्टेस्ट क्योंकि उनका नया एप्लीकेशन जो है उसकी प्रेजेंस नैस्डैक पे आ रही है, इसलिए वो इस कॉन्टेस्ट को लेकर आए हैं। इस कॉन्टेस्ट में वो one thousand dollars worth of easy tokens distribute करेंगे पचास अलग अलग लोगों को। इस ट्वीट को चेक कीजिए जहां उन्होंने इस कॉन्टेस्ट के बारे में बताया, उसे रीट्वीट कीजिए, अपने फ्रेंड्स को रेफर कीजिए ताकि आपके चांसेस इस कॉम्पिटिशन को जीतने के और बढ़ जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगा हो तो प्लीज इसे क्रिप्टो लवर्स के साथ शेयर जरूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और हमारे चैनल को जब आप सब्सक्राइब कर रहे होंगे तो बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि जब भी हम फ्यूचर में नई वीडियोस लेके आए क्रिप्टो वर्ल्ड से रिलेटेड तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपके पास ही पहुंचे। Thank you viewers for watching this video. We'll be back tomorrow with another crypto news.